आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, अब फालतू के Summon आपको नहीं आएंगे। सर ऐसा क्यों कह रहे हो आप? हाँ जी, 17 अगस्त 2022 को, मतलब कि कल की डेट में ही एक इंस्ट्रक्शन इशू किए हैं GST डिपार्टमेंट ने। ये इंस्ट्रक्शन क्या कहते हैं, जरा इन्हें ध्यान से पढ़ लो। ये इंस्ट्रक्शन क्या कहते हैं, guidelines on issuance of summon under section 70 of the central goods and service tax. कि भाई हम ना गाइडलाइंस इशू कर रहे हैं कि जब आप Summon इशू करोगे तो कुछ गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है। क्या क्या गाइडलाइंस है इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हाँ जी, सेक्शन 70 के अंदर आपको पता है Summon दिया जा सकता है। अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं, मैं तीन पॉइंटों पर आपका फोकस करूंगा। ये पॉइंट क्या कहते हैं कि issuance of summon may be avoided, कि आपको हर केस में Summon नहीं देना है। Issuance of summon may be avoided to call upon statutory document which are digitally online available in GST portal. कि भाई अगर तुम्हारे GST पोर्टल पर कुछ इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, जैसे कि GST रिटर्न्स, आप उसके लिए Summon मत भेजना, वो सारी डिटेल आप पोर्टल से ही निकाल लेना, Summon भेजकर असेसी को परेशान मत करना। दूसरी चीज क्या कही जाती है कि भाई जो सीनियर मैनेजमेंट के पर्सन्स हैं, जैसे कंपनी के एमडी हो गए, कंपनी के सीएफओ हो गए, कंपनी के सीईओ हो गए, ये जो लोग हैं इन लोगों को भी Summon मत भेजना, क्योंकि इनका टाइम बहुत ज़्यादा कीमती है। तुम इन्हें Summon भेज के अपने पास बुलाओगे तो ये बिजनेस कैसे चलाएंगे। तो लिखा हुआ है कि senior management official such as CMD, MD, CEO, CFO, similar office of any company और PSU should not generally be issued summon in the first instance. पहली बार में इन्हें Summon मत भेजना। तो इन्हें कब भेजना है Summon? They should be summon when there are clear indication, कि अगर आपके पास क्लियर इंडिकेशन है इन्वेस्टिगेशन में कि भाई ये जो है रिवेन्यू का लॉस हो सकता है अगर इन्हें Summon नहीं भेजा, तब आप इन्हें Summon भेजना, अदरवाइज इन्हें Summon भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हाँ, ऐसे ही कोई भी उठाकर Summon मत भेज देना। जब भी आप Summon भेजोगे तो उस पर डिन नंबर होना मैंडेटरी है। तो इस तरह की गाइडलाइंस इशू करी है Summon भेजने से पहले। हमारे एक क्लाइंट को Summon आया तो देखिए कैसा अजीबोगरीब Summon है। Summon में क्या लिखा गया है? Summon में लिखा गया है कि भाई आपने अपनी प्रॉपर्टी किसी को किराए पर दी है, इस चीज़ को समझना, या मेरा जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है, ठीक है ना, ऐसा कई बार आपको पता होगा कि भाई दिल्ली के अंदर ऐसा होता है कि इलेक्ट्रिसिटी बिल जो होता है वो जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, बीएसईएस वाले, ठीक है ना, वो बिल्डिंग के नीचे ही फेंक जाते हैं। अब हुआ क्या, मेरे पड़ोसी ने क्या करा, वो इलेक्ट्रिसिटी बिल ले लिया और उसे उठाकर अपनी एक GST में रजिस्ट्रेशन ले लिया और वहाँ पर मुझे नहीं पता रेंट एग्रीमेंट लगाया या कंसेंट लेटर लगाया या नहीं लगाया, या अगर लगाया तो उस पर फेक साइन करके लगा दिए। तो ये Summon हमारे क्लाइंट को आया। इस Summon में क्या लिखा गया है कि भाई एक फर्म ने, एक फर्म ने क्या करा कि भाई आपका, ठीक है ना, एक फर्म ने क्या करा, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल यूज़ करके, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल यूज़ करके GST में रजिस्ट्रेशन लिया है। अब वो तो हमें मिल नहीं रहा, आप हमारे पास आ जाओ और आप हमें ये प्रूफ करो कि भाई आपने उसे कंसेंट दी थी या नहीं दी थी। अब इसका क्या रिप्लाई करना है भाई, जब हम इसका रिप्लाई करेंगे तो ये वाला सर्कुलर बड़ा काम आएगा, क्योंकि ये सर्कुलर हमें क्या कहता है, ये इंस्ट्रक्शन हमें क्या कहती है कि भाई जो डॉक्यूमेंट आपके पोर्टल पर हैं उन डॉक्यूमेंट को आप मांग नहीं सकते। तो रजिस्ट्रेशन के टाइम पर उसने रेंट एग्रीमेंट दिया होगा, उसने कंसेंट लेटर दिया होगा, तो आप वो वाली चीज़ें चेक करो ना। तो इसमें हमारी क्या गलती है अगर कोई हमारा इलेक्ट्रिसिटी बिल उठा के फेक रेंट एग्रीमेंट बनाकर, ठीक है ना, अपना GST में रजिस्ट्रेशन ले लेता है, तो ये तो आपकी जिम्मेदारी है। तो आपको भी अगर ऐसे कोई Summon आ रहे हैं तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रख लेना, इन चीज़ों का रिप्लाई कर देना है। और हाँ, आपको पता ही होगा कि हमारा जो डिस्काउंट ऑफर है वो ख़त्म होने वाला है। अगर किसी ने अभी तक डिस्काउंट का बेनिफिट नहीं लिया है, आज और कल हमारा डिस्काउंट ऑफर है, इसके बाद हमारा डिस्काउंट ऑफर ख़त्म हो जाएगा। ये टेन परसेंट डिस्काउंट हमारा चल रहा है, तो जिसे लेना है आज और कल लास्ट डेट है। चाहे आपको अपनी Google Drive रिन्यू करानी हो, चाहे Pen Drive रिन्यू करानी हो, तो उस पर भी डिस्काउंट है, तो इसका बेनिफिट ले लो। जल्दी से जल्दी हमारी टीम को कॉल कर लो। किस नंबर पर कॉल करनी है, ये नंबर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, इन पर व्हाट्सअप डालकर पूछ लो कि भाई क्या डिस्काउंट है क्या नहीं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.